किसी को कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकता है।
मैम मैम ऑफलाइन क्लास तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन जो बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे हैं उनकी पढ़ाई कैसी होगी? राहुल के पापा ने तो साफ मना कर दिया स्कूल आने से।
अरे तुम उसकी टेंशन मत लो, वो अभी भी Teachmint app के द्वारा हमारे साथ लाइव है। शहर शहर गांव गांव अब टीचर्स ले रहे हाइब्रिड क्लास Teachmint के यूनिक फीचर्स के साथ।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel करंटपुरी में। तो दोस्तों RRB NTPC का जो रिजल्ट डेट है वो अभी तक घोषित नहीं हुआ है। मतलब इसकी जो तिथि है रिजल्ट की वो अभी तक घोषित नहीं की गई है। इसका जो रिजल्ट है आखिर कब तक घोषित किया जाएगा, इस बारे में वीडियो में बात करेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले कहना चाहूँगा, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस नहीं किया तो उसे भी प्रेस कीजिए। तो दोस्तों चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप साफ देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है NTPC CBT one परीक्षा के परिणाम सितंबर में ही जारी हो सकते हैं। मतलब सितंबर के लास्ट तक यहाँ पर जो इसका परिणाम है वो जारी हो सकता है और इसका रिजल्ट वहाँ पर शो हो जाएगा, इसकी जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पर। तो दोस्तों आगे यहाँ पर दिया गया है अगस्त में आंसर की जारी की गई थी और ऑब्जेक्शन का भी मौका अगस्त में ही बंद कर दिया गया था। मतलब इसकी जो ऑब्जेक्शन लिंक है वो यहाँ पर अगस्त में एक्टिवेट कर दी गई थी और बाद में उसे डीएक्टिवेट कर दिया गया था। वो वहाँ पर जिसने ऑब्जेक्शन कर पाया वहाँ पर कर दिया था। और जो इसकी आधिकारिक वेबसाइट है उसके माध्यम से आप जो रिज़ल्ट है वो देख सकते हैं। और जब भी रिज़ल्ट निकलेगा तो मैं एक वीडियो बना दूंगा जिसके माध्यम से आप पता कर पाएंगे कि जो आपका रिज़ल्ट है वो आप कैसे चेक करेंगे। तो चलिए अब इसके expected cut off के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर लगभग में दिया गया है एक दशमलव दो करोड़ कैंडिडेट ने अटैम्प्ट किया था जो सी बी टी वन का एग्ज़ाम था ntpc का। तो दोस्तों ntpc का जो सी बी टी वन का एग्ज़ाम था तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा संख्या हो गई थी स्टूडेंट की, वन पॉइंट टू करोड़। तो यहाँ पर आगे दिया गया है RRB NTPC expected cut off marks दो हज़ार इक्कीस C B T one stage. तो दोस्तों जब आप गूगल या क्रोम या इस किसी अन्य ब्राउज़र पर जाकर सर्च करेंगे तो वहाँ पर आप सर्च कीजिएगा NTPC expected cut off 2021, तो वहाँ पर आपको साफ देखने को ये मिल जाएगा। यहाँ पर कैटेगरी वाइज Cut Off दिया गया है। तो दोस्तों आप देख ले जनरल का जो Cut Off यहाँ पर दिया गया है वो दिया गया है सत्तर से चौरासी, सत्तर से चौरासी के बीच में जिसके भी जनरल में बन रहे हैं तो वो यहाँ पर आराम से बिल्कुल बिना किसी दिक्कत के सी बी टी टू की तैयारी करें। और दोस्तों यहाँ पर ये जो है नॉर्मलाइज्ड मार्क हैं, मतलब आपका नॉर्मलाइजेशन के बाद अगर इतना बन रहा है सत्तर से चौरासी के बीच में जनरल में किसी का, तो यहाँ पर दोस्तों उसका हो जाएगा। इसी तरह से ओबीसी में ये सब नॉर्मलाइज्ड मार्क दिए गए हैं, नॉर्मलाइजेशन होगा उसके बाद जो अंक बनेंगे उसी के आधार पर चयन होगा। ओबीसी में साठ से उन्नासी के बीच में अगर किसी के अंक बन रहे हैं तो वो यहाँ पर सेफ है। इसी तरह से एससी में पचपन से अड़सठ। इसी तरह से एसटी में आपका जो है वो दिया गया है इकतालीस से छप्पन। इकतालीस से छप्पन के बीच में जिसके भी मार्क बनना है वो यहाँ पर सी बी टी टू की तैयारी करेगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye and take care.